Hello everyone, welcome to my channel naturence beauty world. कैसे हैं आप सब? आज अपनी इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जड़ से तिल और मस्से किस तरीके से आप रिमूव कर सकते हो बिना किसी सर्जरी के, बिना किसी लेज़र के, और होममेड रेमेडी होगी, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेंगे आपको। तो जल्दी से चलते हैं वीडियो की तरफ। वीडियो में जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को ऑन कर लेगा और वीडियो को लाइक जरूर करिए ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मस्से यहाँ पर रिमूव करने वाली हूँ मैं अपने हस्बैंड के ही। इनके नेक के दोनों साइड बहुत ज़्यादा हो गए थे। क्लाइंट पे भी मैंने काफ़ी सारे हटाए हैं, उसी रिजल्ट के बाद आपको दिखाने वाली हूँ और वीडियो में भी आपको पूरे रिजल्ट के साथ दिखाऊंगी, बनाने का तरीका भी दिखाऊंगी, लगाने का तरीका भी दिखाऊंगी। और यहाँ पर देख सकते हो मस्से हमारे कई बहुत छोटे छोटे होते हैं, कई स्किन से चिपके हुए होते हैं, कई बहुत मोटे होते हैं, तो कई स्किन के साथ लटके हुए होते हैं। पेस्ट आपको थोड़ी सावधानी के साथ लगाना है स्किन पर और मस्सों को
जड़ से ख़त्म करने के लिए हमें चाहिए यहाँ पर एक कटोरी और इस टाइप की आइसक्रीम स्टिक, साथ में चाहिए घड़ी डिटर्जेंट पाउडर और ये है चूना जो हमें स्पेशली चाहिए, और साथ में माचिस। तो यहाँ पर हम पेस्ट बना रहे हैं जिससे आपके मस्से हमेशा के लिए बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे। बस आपको लगाने का तरीका पता होना चाहिए कि आपको कितनी क्वांटिटी में और कितनी बार लगाना है, क्योंकि ये अगर आपकी स्किन पे लग गया तो आपकी स्किन इससे बर्न भी हो सकती है। तो हम सिर्फ मस्सों पर लगाएंगे, तरीका मैं आपको बिल्कुल दिखा दूंगी, उससे पहले मैं आपको बनाना बताती हूँ। यहाँ पर हम चूना निकालेंगे और आपका पेस्ट अगर कम पड़ जाता है तो एक दिन एक दिन छोड़ के बना सकते हो।
पेस्ट एक ही बार बनाकर रखोगे तो वो सूख जाएगा।
ये हमने इतना चूना निकाला है। यहाँ पे घड़ी साबुन मैंने इस तरीके का एक लिया है, बट ये एक नहीं लगेगा, इसमें से हमें थोड़ी सी क्वांटिटी निकालनी है। तो आप इस तरीके से एक स्पैचुला ले लेंगे और इस तरीके से इसको निकाल लेंगे, इससे आसानी हो जाएगी, ये जल्दी घुलेगा भी। मैं आपको इसीलिए इसमें दिखा रही हूँ, चाहते तो आप डायरेक्ट अपनी कटोरी में भी मिक्स कर सकते थे। इसमें कास्टिक सोडा होता है जो हेल्प करता है हमारे मस्सों को रिमूव करने में, और चूना तो बहुत ज़्यादा अच्छा होता ही है। इतना मैंने निकाला है, इतना अमाउंट आपको दिखा रही हूँ, और इसमें मिक्स करना है। अब हमें अपनी इस आइसक्रीम स्टिक की हेल्प से इसको पानी डालकर मिक्स करना है। पानी की ज़्यादा क्वांटिटी नहीं डालनी है आपने, कभी एक साथ ज़्यादा पानी डाल दो। इस तरीके से थोड़ा थोड़ा करके मिक्स करना है।
अच्छे से मिक्स करना ताकि एक अच्छा सा पेस्ट बन जाए। इस तरीके से आपको जब तक मिक्स करना है तब तक इसमें जो चूना और आपका साबुन है वो अच्छे से मिक्स ना हो जाए। कोई भी दाने नहीं रहने चाहिए इसमें। आप देख रहे हो मैं कितनी अच्छे से एकदम मैं मिक्स कर रही हूँ इसको, क्योंकि दाने रहेंगे और वो एक ही जगह पे लग जाएंगे तो आपको ही प्रॉब्लम होगी। ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए कि स्किन पे आ जाए, थोड़ा सा थिक ही रखना है आपको। तो ये पेस्ट हमारा बिल्कुल तैयार हो जाएगा इस तरीके से।
अभी आप देखेंगे कि पेस्ट को किस तरीके से लगाना है। सबसे पहले आप कॉटन की हेल्प से स्किन को क्लीन कर लेंगे किसी एस्ट्रिंजेंट या टोनर से। और यहाँ पर मस्से देख सकते हो नेक में है, किसी भी पार्ट में आपके आप कहीं भी लगा सकते हैं इसे। ये बहुत अच्छे रिजल्ट देगा आपको, आपके मस्से जड़ से चले जाएंगे। अगर आपके तिल हैं तो वो भी जड़ से चले जाएंगे। यहाँ पर माचिस की तिल्ली का इस्तेमाल करना है और माचिस की तिल्ली को हमेशा बैक साइड से यूज़ करेंगे, फ्रंट से नहीं करेंगे क्योंकि फ्रंट में मसाला होता है। बैक से इस्तेमाल करते हुए भी आपको ये ध्यान रखना है, पेस्ट जो है आपको उतना ही लेना है जितना आपके मस्से पर लग सके। अगर आप एक्स्ट्रा पेस्ट लेते हैं अपनी तिल्ली में तो वो आपकी स्किन पे लग जाएगा और उससे आपकी स्किन बर्न हो जाएगी। आपके मस्से जब जलते हैं तो वो सिर्फ उतने हिस्से में ही होने चाहिए जितने हिस्से में वो स्किन से जुड़े हुए हैं। आपकी स्किन वरना ज़्यादा जलेगी। पेस्ट आपको तिल्ली की हेल्प से हर मस्से पे अच्छे तरीके से लगाना है। अगर स्किन पे लग जाता है तो आप साथ के साथ जल्दी से रिमूव कर दीजिएगा, क्योंकि एक दो सेकंड के बाद ईचिंग करना शुरू हो जाता है। इससे आपको पता चल जाता है कि आपका पेस्ट काम कर रहा है। इस तरीके से अगर आपके कहीं कम लग रहा है तो आप दोबारा अप्लाई कर सकते हैं, वरना तो इसे हम लगातार तीन दिन अप्लाई करते हैं। ये है सेकंड डे। सेकंड डे भी मैं कॉटन से स्किन को क्लीन कर रही हूँ और उसके बाद अप्लाई करूँगी। देख सकते हो एक दिन में थोड़े से काले हो गए हैं, ये धीरे धीरे जलने लग जाते हैं। ये भी मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि जलने के बाद किस तरीके से ये छुट के अपने आप गिरना शुरू हो जाते हैं। और इसी तरीके से आपको सेकंड डे भी अप्लाई करना है और इसी तरीके से आपको थर्ड डे भी अप्लाई करना है। सिर्फ आपको इस पेस्ट को तीन दिन लगाना है। आप इसे तिल पर भी लगा सकते हो, मोटे मस्सों पर लगा सकते हो, मोटे तिल हैं उन पर लगा सकते हो। हर तरीके के तिल और मस्से आपके बिल्कुल रिमूव हो जाएंगे बिना किसी प्रॉब्लम के। सिर्फ आपको ये ध्यान रखना है कि आप मस्से पर इसे टच करिएगा, स्किन पे नहीं करेंगे। और दोबारा से फिर मैं अप्लाई कर रही हूँ और क्वांटिटी भी आप देख रहे हो मैं कितनी कितनी लगा रही हूँ। और ये रेमेडी आपको बेस्ट रिजल्ट देगी, आपको पसंद आएगी तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा और ट्राई करके ज़रूर देखेगा, क्योंकि इसमें हमारा कोई पैसा भी खर्च नहीं हुआ है। सिर्फ हमारे घर में जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं मैंने उन्हीं का यूज़ किया है। अगर स्किन पे लग जाता है तो आप इस तरीके से साथ के साथ रिमूव कर लीजिएगा। तीन दिन के बाद आपको कुछ ये रिजल्ट मिलेगा। ये फोर्थ डे की है, दो मस्से खुद निकल के गिर चुके हैं, आप देख सकते हो, और पांच मस्से आपको दिखाई दे रहे होंगे कि बिल्कुल जले हुए हैं। ये भी धीरे धीरे खुद ही निकल के गिर जाएंगे और इनके निकलने के बाद आपको ये छोटे छोटे निशान दिखाई देते हैं, तो ये भी बिल्कुल भी नहीं रहेंगे। कहीं आपको लगे कि निशान रह जाएंगे, आप बेटनोवेट एंड क्रीम का यूज़ करते हैं तो उससे निशान भी आपके बिल्कुल रिमूव हो जाएंगे। चाहे आपके फेस पर हो, चाहे किसी भी पार्ट पर हो, आपके कोई भी निशान नहीं दिखाई देगा।
और बिना किसी एलर्जी के, बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के आप मस्से और तिल बिल्कुल आसानी से हटा सकते हो। ये था इनका सात दिन के बाद रिज़ल्ट, आप देख सकते हो हल्के हल्के निशान रह गए हैं। जब आप लगातार इस पर क्रीम का इस्तेमाल करेंगे तो ये भी गायब हो जाएंगे। तो ये रेमेडी आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देगी। आप घर बैठे बैठे अपने तिल मस्से बिल्कुल आसानी से हटा सकते हैं। आपने देखा कितनी आसानी से मैंने मस्सों को रिमूव कर दिया है। तो आप भी घर बैठे बैठे मेरी होम रेमेडी के जरिए अपने तिल और मस्से बिल्कुल जड़ से रिमूव कर सकते हैं। आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करिएगा और वीडियो को लाइक भी करिएगा और मुझे कमेंट भी जरूर करिएगा। आप online parlour course करना चाहते हैं तो आ सकते हैं मेरे चैनल पर। मेरे चैनल पर बहुत ही अच्छे अच्छे वीडियो मिलते हैं आपको मेरी प्लेलिस्ट में। और ये है सेवन डेज़ के बाद का रिजल्ट। और आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो सब्सक्राइब करिएगा मेरे चैनल को। मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया और अच्छा लगे। तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।